मेवात जिले के बडकली चौक से एक दुखद खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि बडकली चौक पर 11,000 बिजली की लाइन से झुलसकर एक करीब 15 वर्षीय बच्चे की मौत हो गई। दुर्घटना इतनी भयानक थी, करंट लगते ही आग लगना शुरू हो गया। वहां पर मौजूद लोगों की मदद से मृतक को सामान्य अस्पताल मांडीखेड़ा पहुंचाया गया। इसके बाद इसकी जानकारी पुलिस को दी गई। नगीना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया और मांडीखेड़ा पहुंच गया। आपको बता दें कि पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मृतक का नाम बुधा पुत्र गंगाराम नाम बताया जा रहा है। आपको बता दें कि मृतक का जिला अस्पताल मांडीखेड़ा में पोस्टमार्टम किया जा रहा है। इसके बाद सब परिजनों को सौंप दिया जाएगा। थाना प्रभारी हरि सिंह ने बताया कि यह बच्चा बडकली चौक पर बसे झुग्गी झुग्गी झोंपड़ियों के रहने वाला था, एक गरीब बच्चा था। इसका मामला दर्ज कर लिया गया है और आगामी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आपको बता दें कि एक बिजली विभाग की लापरवाही से यह मामला घट गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से ग्यारह हजार लाइन जो बिजली की लाइन है वो किस तरह से ज़मीन पर टिकी हुई है। आप बिजली के तारों को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से जब बच्चा इसके चपेट में आया होगा तो कितना तड़पा होगा। आपको बता दें कि यह बिजली के तार अक्सर मौत को दावत देते रहते हैं। आखिरकार इन बिजली के तारों ने बिजली विभाग की लापरवाही की वजह से एक मासूम बच्चे की जान ले ली। आप देख रहे हैं लियाकत अली की रिपोर्ट।